शनि देवा को प्रणाम, शनि राजा को प्रणाम।
जय शनिदेव। दर्शकों, सुभारती संवाद इस कार्यक्रम में आज मैं शनि शादी का विभाश्री केतु देवता के विषय को लेने वाली हूँ। हमने पिछले दिनों शनिवार के शनिवार चलने वाले इस एपिसोड में बहुत सारी ज्ञान चर्चा की। हमने ज्ञान चर्चा की सत्ताईस नक्षत्रों पर, उनकी जड़ी बूटियों पर, उनके उपायों पर। हमने ज्ञान चर्चा की नौ ग्रहों और बारह राशियों पर। हमने ज्ञान चर्चा की नौ ग्रहों से संबंधित वनस्पतियों पर। हमारे शनि आश्रम औरंगाबाद महाराष्ट्र की इस नवग्रह वाटिका से, इस नक्षत्र वाटिका से मैं आज केतु की चर्चा करने जा रही हूँ। केतु के विषय में आप इतना सारा सब सुन चुके हैं, पर आज जो जानने जा रहे हैं शायद वो कम सुनने में आता है, क्योंकि ये मेरे पिछले तीस वर्षों का रिसर्च है। मैं आपको जो बताने जा रही हूँ वो मैंने ना जाने कितने लोगों से कहा होता है, कराया होता है और उसका रिजल्ट लोगों को दिया होता है। पिछले इतने सारे एपिसोड देखने के बाद में लोगों ने अपने ईमेल द्वारा, कुरियर द्वारा, लोगों ने अपने फ़ोन द्वारा, पत्रों द्वारा हमें अपनी भावनाएं भेजी, समस्याएं भेजी, समाधान मांगे, अपने प्रश्न भेजे। मैंने बहुत सारे प्रश्नों को इकट्ठा किया तो पता चला कि कई प्रश्न ऐसे हैं जो मिले जुले हैं, समस्याएं लगभग एक जैसी हैं और समस्याएं जब एक जैसी हैं तो समाधान भी एक ही निकलेगा। बहुत सारी समस्याएं इस प्रकार की हैं जिसमें केतु प्रभावित हैं और केतु से संबंधित उपचार उन समस्याओं का समाधान है। तो वो सारी समस्याएं और उनका एक व्यक्तिगत बहुत ज़बरदस्त समाधान जो मैं लोगों से कराते आई हूँ केतु देवता से संबंधित, मैं आज आपको इसमें आखिरी में बताऊंगी। तो पहले हम देखते हैं कि केतु देवता का कोई भी व्यक्तिगत दिन या व्यक्तिगत राशि नहीं होती। दिन सात ही होते हैं और सात ग्रहों को मिले होते हैं। उसमें जो केतु देवता को है वो मंगल देवता वाला मंगलवार का दिन मिला होता है। इसलिए यूँ कह सकती हूँ कि मंगलवार का जो दिन है वो केतु देवता का दिन है। मंगलवार का दिन केतु देवता का दिन होने के साथ साथ में उनको कोई राशि नहीं मिलती है, तो किसी राशि के वो स्वामी नहीं होते हैं।
किसी बहम में या संदेह में मत उलझिए। तो केतु देवता स्वतंत्र हैं। अब केतु धड़ का नाम है, राहु सर का नाम है। जैसे मैंने पिछले एपिसोड में राहु और केतु के निर्माण की गाथा बताई कि किस तरीके से चंद्रमा ने इशारा किया और अमृत पीते हुए राहु देवता को शिव ने अपना शस्त्र फेंक कर गर्दन अलग करके सर अलग कर दिया और गर्दन अलग कर दिया। जो सर था एक राक्षस का, उसने अमृत पिया, उनका नाम पड़ा राहु देवता और धड़ का नाम पड़ा केतु देवता। तो केतु देवता जिनकी बात हम कर रहे हैं आज, यहाँ पर नवग्रह मंदिर में, यहाँ पर शनि आश्रम में, वो है धड़ का हिस्सा। यहाँ पर जो भी मंदिर है केतु देवता का, उसमें सर नहीं से केवल धड़ है। तो देखिए, हम केतु देवता के बारे में चर्चा करते हैं। केतु देवता के तीन नक्षत्र होते हैं। आपको मालूम है, मैंने अपने किसी भी नवग्रहों से संबंधित या नक्षत्रों से संबंधित इस विशाल एपिसोड में कहीं भी ग्रहों से संबंधित रत्नों की चर्चा नहीं की, क्योंकि ये आज इस समय का विषय नहीं है। ये तो आप सुनते ही रहते हैं। मैं उन चीज़ों पर प्रकाश डाल रही हूँ जो आप कम सुनते हैं या जिसका ज्ञान लोगों को कम हो पाया है। मैं मेरे पर्सनल रिसर्च की बात कर रही हूँ। तो केतु देवता के जो नक्षत्र होते हैं उन पर मैंने बहुत रिसर्च किया है। केतु देवता के तीन नक्षत्र होते हैं, सब जानते हैं, पंचांग में दिए होते हैं, मघा, मूल और अश्वनी। मघा नक्षत्र में किसी का जन्म होता है तो जन्मते ही उसे मूल आ जाता है। मूल में किसी का जन्म होता है तब तो मूल होता ही होता है। और अश्वनी नक्षत्र जो केतु देवता का होता है उसमें किसी का जन्म होता है तो भी जन्मते ही उसे मूल लग जाता है। पंडित जी कहते हैं आपके बच्चे को मूल लगा है, सत्ताईस दिन तक पिता को दिखाएं ना। पंडित जी कहते हैं सत्ताईसवां दिन आएगा तो मूल शांति कीजिएगा। पंडित जी कहते हैं अरे मूल के प्रथम चरण में बच्चे का जन्म हुआ है, पिता पर भारी है। कहते हैं द्वितीय चरण में जन्म हुआ है, माता पर भारी है। कहते हैं तृतीय चरण में जन्म हुआ है, खुद पर भारी है, खुद को कष्ट पाना है। कभी कभी पंडित जी ये भी कहते हैं अरे चतुर्थ चरण में जन्म है ना, तो मूल के चतुर्थ चरण में दोष नहीं है, कल्याणकारी है। सुना है? जानिए इस विषय को। तो कहने का अर्थ यह है कि मूल नक्षत्र में जन्म लेने से शांति होती है, ये हर ज्ञानी जानता है। पर मूल नक्षत्र है किसका? केतु का। शांति किसकी होती है? केतु की। ये जानिए। तो मूल नक्षत्र में जन्म लेने वाले व्यक्ति की केतु शांति की जाती है, मूल शांति जिसका नाम दिया जाता है।
अब मान लीजिए कि मेरा जन्म मूल में हुआ हो, मान लीजिए कि मुझे पता ही नहीं था कि मूल शांति होती क्या है, मेरा जन्म ऐसे गांव परिवेश में हुआ हो जहां पर जातक को पता ही न हो कि मूल की शांति का अर्थ क्या है। अब जातक बड़ा हो गया, किसी के पास गया, उसने कहा कि मूल की शांति करा लीजिए, तो क्या करानी चाहिए? मैं आपसे कहती हूँ कभी नहीं करानी चाहिए, कोई अर्थ नहीं निकलेगा। जिस समय जिस चीज़ की जो आवश्यकता होनी थी होती है, उस समय ही वो चीज़ फलदायी होती है। उसकी अवधि निकल जाने के बाद में चाहे वो किसी योग की शांति हो, योग का मतलब कोई कहते हैं व्यति व्यतिपात्र योग है, विष्टि योग है, ये योग है, तो चाहे किसी प्रकार की योग की शांति हो या नक्षत्र की शांति हो, वो अवधि, वो समय, वो उम्र निकल जाने के बाद अर्थहीन हो जाती है। ये मेरा खुद का रिसर्च है। आपको दुनिया भर के अंधविश्वासों से, रूढ़िवादी परंपराओं से, दुनिया भर की गलत मान्यताओं से, अज्ञानता से बाहर लाने का कार्य ये सुभारती संवाद का आयोजन है। सुभारती संवाद का यह कार्य चल रहा है। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि यदि किसी जातक का जन्म मूल में हुआ है और वह स्वास्थ्य को लेकर या किसी कार्य को लेकर प्रभावित हो रहा है तो उसे क्या करना चाहिए? सरल से सरलतम उपाय है, वो मैं आपको बताऊंगी अभी। आप देख रहे हैं कि अश्वगंधा, अश्वगंधा की वनस्पति जो है वो केतु की वनस्पति है। अश्वगंधा का पौधा, अश्वगंधा का पेड़, अश्वगंधा की जड़ी, अश्वगंधा यह है केतु का पौधा। आयुर्वेद में यदि आपने कभी सुना हो, अश्वगंधा लीजिए, अश्वगंधा की बटी लीजिए, अश्वगंधा की गोली, कैप्सूल और अश्वगंधा को पूरी फिट करने के लिए, शक्ति बॉडी में लाने के लिए, ताकतवर बनाने के लिए लोगों ने इस्तेमाल किया है। आयुर्वेद में तो इसका बड़ा बखान है। आयुर्वेद की बात कीजिए और उसके बाद में अश्वगंधा के प्रचार के बारे में आप सोचिए तो आपको पता चलेगा कि केतु के एक पौधे में इतनी ताकत। केतु के उस पौधे में, अश्वगंधा में शक्ति ही शक्ति है, उसे शक्तिवर्धक कहा गया है। उसकी जड़ भी काम आती है, उसके पत्ते भी काम आते हैं, उस उसकी पूरी टहनियाँ भी काम आती हैं, उसकी हर लकड़ी काम आती है और सब मिलकर ही अश्वगंधा बन जाती है। तो अश्वगंधा के बारे में आपने जाना और समझा। यदि आपका जन्म मूल में हुआ है तो इस अश्वगंधा का ही उपाय बताती हूँ।
आप उस अश्वगंधा की जड़ी को निकालिए। कब, किस समय? जिस दिन मंगलवार का दिन हो और केतु का कोई भी नक्षत्र हो। यदि मान लीजिए आपके जन्म का नक्षत्र है, मान लीजिए कि आपने मघा नक्षत्र में जन्म लिया है, दिन मंगलवार है। आपने मूल नक्षत्र में जन्म लिया है, दिन मंगलवार पड़ गया। आपने अश्विनी नक्षत्र में जन्म लिया है, केतु का अश्विनी नक्षत्र, दिन पड़ गया मंगलवार। साल में ऐसे दो बार आएंगे दिन कि जब मंगलवार का दिन पड़ेगा और केतु का कोई नक्षत्र आएगा, उस दिन आप उस जड़ को जमीन से निकालिए और निकालने के बाद में केतु देवता से अनुमति मांगिए, मैं इस जड़ का उपयोग केतु शांति के लिए, मेरे जन्म के मूल की शांति के लिए करने जा रहा हूँ, मुझे आशीर्वाद देवे। उस जड़ को निकालिए। वो जड़ को निकालने के बाद में उसको तोड़ मोड़ के, मरोड़ के छोटा सा ताबीज रूप बनाइए और उसके ऊपर में सफ़ेद धागा लपेटिए। जब सफ़ेद धागा अच्छे से बांध दिया जाए, अब काला धागा लपेटिए। ब्लैक और वाइट, वाइट और ब्लैक, काला और सफ़ेद दोनों मिक्स होंगे तो केतु रंग बन जाएगा। हम अक्सर हास्य विनोद में कहा करते हैं, किसी ने काला पैंट पहना हो और सफ़ेद शर्ट पहनी हो, सफ़ेद पैंट पहना हो काली शर्ट पहनी हो, तो हम जितने भी ज्योतिषाचार लोग हैं हम विनोद किया करते हैं कि देखो केतु देवता चले आ रहे हैं। कहने का मतलब यह है कि ये दोनों की जोड़ी केतु का रंग कहलाती है। और इसके अलावा सारे प्रिंटेड कलर यदि बन जाते हैं तो वह केतु कलर कहलाता है। सप्त रंगों से बना हुआ कोई वस्त्र है तो वह केतु कलर कहलाता है। तब मैं आपको बताती हूँ कि उस जड़ी को ताबीजनुमा बनाइए, उसके ऊपर में पहले धागा लपेटा जाए, फिर सफ़ेद कपड़े का टुकड़ा लपेटिए, तत्काल काले कपड़े का टुकड़ा लपेटिए और सफ़ेद और काले धागे को मिक्स कीजिए। और मिक्स करने के बाद में सफ़ेद भी लीजिए, काला भी लीजिए, उसके बाद ताबीज के जैसा उसे सील दीजिए उस पर जो आपने धागा और कपड़ा लपेटा हुआ है। इसके बाद केतु के ही नक्षत्र में उसे धारण कीजिए। यदि कोई नवग्रह देवता का आपके आसपास मंदिर है तो वहां जाकर उसे स्पर्श करा कर आइए। आप अपने दोनों हाथों के कलाई, दोनों हाथों की जो हथेली है उसमें मुट्ठी में ऐसा लेकर आप केतु देवता के मंत्र का जाप भी कीजिए। कैसा मंत्र जाप? केतु देवता के आगे ओम लगाइए और उसके पीछे नमा लगाइए, पूरा संपूर्ण मंत्र हो जाता है। ओम केतु देवता नमः, ओम केतु देवता नमः। यदि संस्कृत में इस मंत्र की रचना करनी हो, संस्कृत के मंत्र को याद करना हो तो ओम केतु देवताभ्यो नमः, देवता के आगे भ्यो लगाइए, संस्कृत बन जाएगा केतु देवता भ्यो नमः।
यदि अवसर ऐसा मिले कि अश्वगंधा का पेड़ हो और उसके नीचे बैठकर आप जाप कर रहे हो तो कहना ही क्या। अश्वगंधा की छाया में जाप करना भी बड़ा फायदेमंद रहता है केतु शांति के लिए। तो मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि आपको अब बड़े होने के बाद में, इतने वर्ष निकल जाने के बाद में आपके नक्षत्र से संबंधित मूल की शांति कराने की आवश्यकता नहीं रही। और आपको बताती हूँ कि आपको यदि केतु की महादशा चल रही है सात वर्ष वाली, तब भी ये आप उपचार किए, फिर भी उपचार कीजिए। तो केतु की महादशा के लिए भी सेम यही उपचार है। आपको ऐसी जड़ी का ताबीज बनाना है, धागा लगाना है और आपके हाथ की भुजा में या आपके गले में इसे धारण करना है। कम से कम नहीं तो 18 महीने तक। 18 महीने ही क्यों कहा? क्योंकि जब राहु और केतु की यात्रा बदलती है तो 18 महीने की वो परिभ्रमण परिक्रमा होती है। किसी भी राशि के ऊपर में जब राहु देवता पहुंचते हैं या केतु देवता पहुंचते हैं तो यात्रा के समय में जब वो उल्टी चाल चलते हैं, पीछे पीछे रिवर्स होते हैं, तब वो 18 महीने के बाद पीछे वापस आते हैं। एक छोटी सी बात उदाहरण के लिए, मान लीजिए कि आज राहु देवता की जो परिक्रमा चल रही है, आज राहु देवता की जो परिक्रमा चल रही है वो किसी नंबर पर है, ठीक उसी के सामने में सातवें स्थान पर केतु देवता की परिक्रमा चलेगी, ये तो सुनिश्चित है। एक छोटा सा मैं उदाहरण देती हूँ। वर्तमान समय में वृषभ राशि के ऊपर में राहु देवता की परिक्रमा चल रही है। वृषभ राशि के ऊपर में मान लीजिए राहु देवता की परिक्रमा चल रही है, वह राहु देवता की जो परिक्रमा है वो वृषभ राशि को ग्रहण लगा रही है, तो अब वृषभ राशि से जो सातवें नंबर की राशि बनेगी वहाँ केतु देवता की परिक्रमा चलेगी। अब वृषभ राशि से यानी दो नंबर से सातवें नंबर की राशि जो बनेगी वो होगी वृश्चिक राशि, यानी आठवें नंबर की राशि, वहाँ केतु देवता की परिक्रमा चल रही है। तब ऐसी स्थिति में वह परिमण परिभ्रमण की जो अवधि है, गोचर की जो अवधि है, वो 18 महीने की हुआ करती है। आपने कोई भी राहु का ताबीज कवच पहना है, जड़ी का धारण किया है, तो कम से कम नहीं तो 18 महीने उसे उतारिए मत, धारण कर लीजिए। पूरा उपाय विधि विधान और पूरे तरीके से उसका शांति उपचार करने के लिए। हाँ, आप चाहें तो आपकी सुविधा के अनुसार में कभी उतारें कभी पहने, पर उससे जुड़े रहें।
तो इस प्रकार से ये मैंने आपको एक सरल उपचार बनाया, सरल उपचार बनाकर बताया और आप उसे कर सकते हैं। अब मैं आती हूँ उस विषय पर जिस विषय में केतु देवता हमें प्रभावित करते हैं। मुझे बहुत सारे लोगों ने अलग-अलग प्रश्न भेजे, अलग-अलग समस्या बताई, अलग-अलग उपचार पूछे। सबसे बड़ा प्रश्न था पैरों में दर्द को लेकर, एड़ियों में दर्द को लेकर, पंजों में दर्द को लेकर, घुटनों में दर्द को लेकर, घुटनों के नीचे दर्द को लेकर। किसने दी ये पीड़ा? इस पीड़ा का कारण निवारण क्या है? इसका रिलेशन किस ग्रह से है? यह है केतु देवता से। लोगों ने मुझे बताया कि कभी पैरों में दर्द नहीं था, पर पिछले एक साल से एड़ी का दर्द है कि कम ही नहीं हो रहा। सुबह सोकर उठते हैं एड़ी दर्द करती है, दो चार छः घंटे के बाद में पैर और पंजे का दर्द खत्म हो जाता है। किसी किसी ने कहा कि मुझे पूरी बॉडी में दर्द हो रहा है, पर समझ में नहीं आता कि ये पैरों का दर्द ख़त्म नहीं हो रहा, बॉडी का दर्द तो कम हो जाता है। किसी ने कहा जो काम में हाथ डालता हूँ वो छूट जाता है, जहाँ जाता हूँ वो हाथ से निकल जाता है, जो खुशी आने वाली होती है वो खुशी कोई दूसरा व्यक्ति ले जाता है। मैं जिस जगह पर भी पहुंचकर किस स्थान पर टिकने की कोशिश करता हूँ, टिकता नहीं, वो स्थान परिवर्तन हो जाता है। किसी ने कहा मेरे कर्म पर केतु है, मेरा कर्म डिस्टर्ब हो रहा है। किसी ने कहा मेरे सूर्य के साथ केतु है, मुझे सूर्य का ग्रहण लगा है, मुझे पितृदोष हो गया है। किसी ने कहा चंद्रमा के साथ केतु है, मुझे चंद्र दोष बन गया है, मुझे मातृदोष बन गया है। कुछ उपाय बताइए, उपचार बताइए, मेरी यश कीर्ति पद प्रतिष्ठा प्रभावित हो रही है, मैं कहीं टिक नहीं पा रहा हूँ। ये सारे प्रश्नों का समाधान एक ही है, केतु का उपचार। किसी ने कहा पता नहीं क्या मैं गलती करता हूँ, हर समय बिना सोचे समझे काम हो जाता है और बाद में पछताता रहता हूँ। क्यों हो रहा है ऐसा? क्या करें इसके लिए? केतु के दिमाग नहीं है, वो चल सकता है, दौड़ सकता है, बिना सोचे समझे ही काम होगा। यदि केतु आपके लग्न पर विराजमान है, केतु कर्म पर विराजमान है, आपको सोचने समझने, किसी से ज्ञान मांगने और विचार विमर्श करने की फुर्सत कहाँ है? आप जो करेंगे अपने मन से करेंगे, और बिना विचारे जो करे सो पीछे पछताए, काम बिगाड़े आपनो जग में होत हंसाए। फिर अपनी हंसी तो हमें खुद उड़ानी है।
लोग क्या हमारी हंसी उड़ाएंगे, हमारी गलतियों पर हम पछताते रह जाएंगे, जग हंसता रहेगा। तो कहने का अर्थ यह है कि सबसे पहले जिनको भी ये समस्या है, उपाय सुनिए और समझिए। उपाय यह है कि आप बिना सोचे समझे जो अब तक कर रहे थे, प्लीज़ स्टॉप, अब आगे से बिना सोचे समझे मत कीजिए। आप यदि शादीशुदा हैं तो सबसे बड़ा सहायक पत्नी को मानिए। आप यदि बैचलर हैं तो सबसे ज़्यादा सहायक माता को मानिए और उनसे विचार विमर्श कीजिए, पूछिए, समझिए और उसके बाद फिर डिसीजन लीजिए। अगला, आपने यदि केतु देवता की शांति के लिए आपके पहने हुए वस्त्र जो भी आप पहन रहे थे पर अब नहीं पहनना चाहते, नई ड्रेसें आ जाती हैं, लोग पुरानी ड्रेस बदल देना चाहते हैं, कोई भी उम्र के व्यक्ति हो, मैं हर उम्र के व्यक्ति की बात कर रही हूँ, महिला हो या पुरुष हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। वह जो वस्त्र है जो आप त्यागना चाहते हैं, आपके जन्मदिन के दिन कोई एक ऐसा वस्त्र, एक ऐसी ड्रेस का त्याग कर दीजिए जो अब नहीं पहनना है या आप खुशी से उसे छोड़ सकते हैं। यदि वो वस्त्र, यदि वो ड्रेस आपने यदि किन्नर को ले जाके दी, किन्नर को ले जाके दी, अलग-अलग किन्नर समाज के लोग जिन्हें आप हिजड़ा या छक्का कहकर संबोधित किया करते हैं, जिन्हें हम शुद्ध सम्मान की भाषा में किन्नर समाज के लोग कहते हैं, वो आपको कहीं ना कहीं तो मिल ही जाते हैं, दिख ही जाते हैं। तो आप उनको सम्मान के साथ उस वस्त्र को धो के और आयरन करके उपहार में दीजिए, चाहे वो किसी भी रूप में किसी के लिए भी वो उसका यूज करें। आप सामर्थ्यवान हैं तो अच्छी नई ड्रेस, कोई अच्छी साड़ी खरीद कर और प्रिंटेड साड़ी खरीद कर आप उनको दीजिए, जिसे वो पहने और आपको ब्लेसिंग दें। यह है राहु शांति का एक अद्भुत उपाय, केतु शांति का एक अद्भुत उपाय, राहु और केतु शांति का मिला जुला उपाय, और खासकर केतु शांति के लिए चुना गया एक, एक निश्चित रूप से एक बहुत पेटेंट उपाय। राहु का नाम इसलिए मैंने लिया क्योंकि एक धड़ है और एक सर है, एक को प्रसन्न करेंगे दूसरा अपने आप प्रसन्न हो जाएगा।
जब कभी भी राहु और केतु की यात्रा परिवर्तन होता है, 18 महीने के लिए वो यात्रा बदलती है। जैसे पिछली बार आपने देखा 23 सितंबर 2020 को राहु और केतु की यात्रा का परिवर्तन दिवस था। राहु और केतु की यात्रा बदली थी। वृषभ राशि पर आए थे राहु देवता, पहले चल रहे थे मिथुन पर, 3 से 2 पर आए थे। याद रखिए, तीसरे नंबर की मिथुन राशि से दूसरे नंबर की वृषभ राशि पर आए थे, ना कि तीसरे नंबर की मिथुन राशि से चौथे नंबर की कर्क राशि पर पहुंचे। आगे नहीं, पीछे गए। सारे ग्रह चलते हैं आगे आगे आगे। आज यदि मकर राशि में शनि महाराज जी विराजमान हैं तो आगामी 29 अप्रैल 2022 के दिन वो वहां से उठेंगे और धीरे से यात्रा करेंगे कुंभ राशि के लिए। पर राहु देवता और केतु के साथ ऐसा नहीं होता, वो 3 से 2 पर आएंगे, 2 से 1 पर जाएंगे। तो मैं बताना चाह रही थी, ये जो ड्रैगन्स हेड और ड्रैगन्स मुंड की जो हम परिभाषा देते हैं, हम केतु को ड्रैगन्स टेल कहते हैं, राक्षस के पैर। अब यहाँ से हम समझते हैं कि हमेशा जो भी राक्षस श्रेणी के गुण होते हैं वो जब हावी हो जाते हैं तो व्यक्ति सीधी चाल नहीं चलना चाहता, व्यक्ति उल्टी चाल चलना चाहता है, रिवर्स गाड़ी चलना चाहता है। तो राहु और केतु देवता हमेशा रिवर्स गाड़ी में उल्टी चाल चलते हैं, आगे से पीछे आते हैं। और काल सर्पदोष, संपूर्ण काल सर्पदोष उसको ही लगा करता है और किसी को नहीं। जिनके राहु और केतु देवता के बीच में जो ग्रह आते हैं वो राहु और केतु की उल्टी चाल में उलझे हों, उल्टी चाल में लिखे गए हों, ना कि सीधी चाल में। पर हम बहुत कंफ्यूज होते हैं। तो इसलिए आपको मैं बताना चाहती हूँ कि जो केतु देवता हैं वो उल्टी चाल चलते हैं। केतु देवता जो हैं वो पीछे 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 आएंगे, यानी धनु से वो आए 23 सितंबर 2020 को वृश्चिक नंबर की 8 की राशि पर, 8 नंबर वाली वृश्चिक पर। तो इसलिए मैंने आपको बताया कि जब ये परिवर्तन का समय आता है, 18 महीने में जो यात्रा बदलती है, तो उस दिन जो समय आता है, हमने यहाँ शनि आश्रम औरंगाबाद महाराष्ट्र में अपने नवग्रह मंदिर में यहाँ बहुत सारे वो व्यक्ति राहु और केतु की यात्रा परिवर्तन के दिवस पर इकट्ठे किए, जिनको ये यात्रा से उतर रहे हैं और जिनको ये चढ़ रहे हैं, जिनकी राशि में प्रवेश कर रहे हैं और जिनकी राशि से प्रवेश मिट रहा है, उनके वस्त्र बहुत सम्मान के साथ में उन लोगों को देना हम प्रारंभ करते हैं, सत्कार के साथ में, जिनकी ब्लेसिंग, जिनकी दुआ उनको लगने वाली होती है। जैसा मैंने आपको बताया कि आपको किन्नर समाज को वो आपका वस्त्र उपहार देना चाहिए।
तो भक्तों, दर्शकों, साधकों, आप भी इस ज्ञान यात्रा में ये सब सीखकर आप अपने ऊपर फॉलो करें, उपाय करें, केतु देवता को प्रसन्न करेंगे तो निश्चित रूप से जितनी समस्याएं मैंने आपको बताई कि इतने लोगों ने पत्र इन समस्याओं से संबंधित लिखे, वो सारी समस्याओं का समाधान मेरे इस उपाय में छुपा हुआ है, क्योंकि हमें दूसरों की दुआओं की बहुत आवश्यकता है और दूसरों की ब्लेसिंग दुआ हमारे लिए बचाव पक्ष बन के काम करती है और केतु देवता को प्रसन्न करके दिखाती है। जब कभी भी पैरों में दर्द की बात होती है, केतु देवता के प्रसन्न होने के बाद दर्द ऑटोमेटिक कम हो जाता है। और आपको बताऊं, जिनको भी ये पैरों में दर्द की बात होती है, केतु देवता से प्रभावित जो वो व्यक्ति होते हैं, उनको चाहिए उनको चाहिए कि वो नवग्रह मंदिर में जाकर खूब चलें, परिक्रमा लगाएं, पैदल दर्शन करने के लिए जाएं और अपने पैरों को मसाज करने के समय में, मैंने बहुत सारे मसाज तेल बनाना लोगों को सिखाया है, ट्रेनिंग दी है। मसाज करने के समय में ओम केतवे नमः, ओम केतवे नमः का मंत्र पाठ करें। कोई भी मसाज का ऑयल जो आपके घर में है उसे मसाज कीजिए और रात्रि के समय में ज़रूर मसाज कीजिए और आप मोजे पहनकर सोइए। मोजे को पहनने से राहु की, केतु की पीड़ा कम होती है। तो इस तरीके से मैंने आपको ये सुझाव दिए, चिकित्सा बताई, आप उसको करते रहिए। और मैं चाहती हूँ कि आप बहुत सारी समस्याओं के समाधान हमारे YouTube channel को देखकर पा सकते हैं, हमारी वेबसाइट पर जाकर बहुत सारी बातें सीख सकते हैं। और अब अगले शनिवार तक के लिए शनि शादी का विभाश्री को आज्ञा दीजिए, फिर मिलेंगे और ढेर सारी चर्चा करेंगे हम आगामी एक नए विषय पर, नए विषय की ज्ञान चर्चा के लिए हम फिर से मिलेंगे। धन्यवाद।
शनि देवा को प्रणाम, शनि राजा को प्रणाम।